एक बहुत बड़ी खबर आ रही है अभी इस चैनल पर आपके लिए अगर आप चैनल पर नहीं है नो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि सारी न्यूज सारी अपडेट्स आपको मिलते हैं इसी चैनल के उपड़ तो बहुत बड़ी खबर क्या है जैसा हम आ रही है न्यूज की खबर आ रही है कि भई एक्जाम का कैंसलेशन के बारे में कोई बात नहीं हुई है बट अभी आपको मैं खबर दे दूँ जो बहुत important है कि अभी गभी प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने और Minister of Education रमेश पोक्रियाल निशांग जी ने अधार Officials Minister of Education से उनकी मीटिंग हुई है अभी और मीटिंग अभी अभी ओवर हुई है और वहाँ से खबर यह आ रही है कि PM मोदी को presentation दी गई थी different possibilities पर different options क्या available हो सकते हैं आज की rate में और उसमें online exam वाला भी option present किया गया है PM मोदी के सामने और हो सकता है आज ही इसके regarding कोई ना कोई फैसला आ जाए और केजरिवाल जो दिल्ली के चीफ मिनिस्टर ने उन्होंने भी अभी अभी यह demand फिर दुबारा से देर आई है कि board exam cancel करवाए जाए या उनको online conduct करवाया जाए ठीक है तो आज की meeting बहुत जादा important रही है जल्दी आप सभी के सामने एक खबर आ सकती है जिसमें ये बिल्कुल clear हो जाएगा क्या board exam postpone होरे वाले हैं या board exam online होने वाले हैं या किसी और तरीके से बच्चों को इस बार promote किया जाएगा तो वीडियो को जल्दी ते शेयर कर दो उन सभी लोगों के साम जिनके लिए ये information बहुत जादा जरूरी है क्योंकि आप बॉल जो है पीमोदी के पास है अब उन्हें फैसला करना है क्योंकि 30 लाग से जादा student अपियर होंगे cbc के class 10 और class 12 के exams के लिए इस साल और क्योंकि COVID के cases बढ़ते जा रहे हैं इसलिए बहुत जादा चिंता का विशे है कि किस तरीके से किया जाए इस बार exams को लेकर फैसला तो बने रहे हैं चैनल के साथ वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना कमेंट करके बताना आप क्या कहते हो as a student कैसे exam conduct करवाने चाहिए thank you so much for watching